जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर वन का Question 3 का Part 2। लेकिन उस क्वेश्चन को करने से पहले हमें कुछ रूल्स हैं जो समझने होंगे, तो आइए चलिए पहले हम रूल्स को देख लेते हैं। ठीक है, इसमें पहला रूल्स है भागीदारी पेढ़ी का नफ़ा नुकसान नफ़ा नुकसान के प्रमाण में बांटा जाता है, मूड़ी के प्रमाण में नहीं। ओके, तो इसका कहने का मतलब है कि यहाँ मूड़ी का प्रमाण दिया गया है क्वेश्चन में 3/2, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, आप गलती ना करो इसलिए यहाँ मूड़ी का प्रमाण दिया गया है क्वेश्चन में, तो हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए इस सब में हम जो मूड़ी का प्रमाण दिया गया है इसका कोई भी उपयोग यहाँ पर हम नहीं करेंगे। ओके, रूल नंबर 2 है, अगर नफ़ा नुकसान का प्रमाण ना दिया हो तो बराबर हिस्सों में नफ़ा नुकसान बांटा जाता है। ठीक है, यदि क्वेश्चन में दिया नहीं गया है कि किसको कितने प्रमाण में नफ़ा या नुकसान होगा, तो जितने भी मेंबर्स होंगे यानी कि जितने भी पेढ़ी में जो भागीदार होंगे उनको बराबर हिस्सों में नफ़ा नुकसान जो है वो दिया जाएगा। ओके, या जैसे हमारे क्वेश्चन में दिया गया है, जैसे हमारे क्वेश्चन में दो पेढ़ीदार हैं तो उसको हम एक अनुपात एक में, ठीक है, यानी कि एक में हो गया अमृता और एक में हो गई दिव्या, तो दोनों को हम बराबर हिस्सों में नफ़ा नुकसान बांटेंगे। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई प्रमाण हमें नहीं दिया गया है। तीसरा है, जब रकम में कमीशन बाद करने के बाद चोखा नफ़ा पर कमीशन काउंट करना हो तब कैलकुलेशन इस तरह होगी। इसके लिए एक सूत्र यहाँ पे दिया गया है। सूत्र है हमारा चोखा नफ़ा गुणा टका, यानी कि जितने परसेंट हमें दिया गया है क्वेश्चन में, बटे में यानी कि छेद में 100 प्लस टका, जितना भी टका दिया गया है उसमें हम 100 ऐड कर देंगे। ठीक है, इसका कहने का मतलब है जब कमीशन बाद करने के बाद चोखा नफ़ा पर कमीशन काउंट करना हो तब यहाँ हम इस सूत्र का उपयोग करेंगे। यहाँ प्रश्न में कहा गया है अमृता को कमीशन निकालने के बाद चोखा नफ़ा पर 8% कमीशन देना है। एग्जैक्ट यही शब्द दिए गए हैं। ठीक है, क्या? चोखा नफ़ा पर कमीशन। ओके, यही शब्द हमें दिए गए हैं जो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। कमीशन यहाँ 8% दिया गया है, तो जो टका है यहाँ पर, टका की जगह हम क्या लिख देंगे, 8 लिख देंगे, क्योंकि हमें क्वेश्चन में 8% कमीशन देना है। और छेद में यानी कि यहाँ 100 प्लस टका यानी कि 108, 100 में 8 को जोड़ देंगे तो 108 लिखेंगे। ठीक है, अगला, परंतु अगर चोखा नफ़ा के बदले वहचनी पात्र नफ़ा दिया हो तो कमीशन इस तरह फाइंड करेंगे। कैसे, इसके लिए भी एक सूत्र है।
क्या है सूत्र? कमीशन कैसे निकालेंगे? वहचनी पात्र नफ़ा गुणा टका, ठीक है। कब? अगर चोखा नफ़ा के बदले वहचनी पात्र नफ़ा दिया गया हो तो कमीशन इस तरह फाइंड करेंगे, कमीशन बराबर वहचनी पात्र गुणा टका। ओके, <clears throat> अब यहाँ पे वहचनी चोखा नफ़ा और वहचनी पत्र नफ़ा में क्या फ़र्क है? आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि चोखा नफ़ा और वहचनी पात्र नफ़ा में क्या फ़र्क है। तो चलिए इसको समझते हैं। चोखा नफ़ा में से जब हमें चोखा नफ़ा यानी कि जितना भी फ़ायदा होता है उसमें से खर्च जितने होते हैं उनको हम पहले माइनस करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो रकम मिले यानी कि नफ़ा हुआ उसमें से हमने खर्चे निकाल दिए यानी कि माइनस कर दिए, उसके बाद जो रकम हमें मिलती है उसे हम यहाँ पे नफ़ा कहते हैं। और वेचनी पात्र नफ़ा लास्ट में पार्टनर के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, यानी कि खर्च निकालने के बाद, खर्च जब हम निकाल देते हैं, चोखा नफ़ा में से हम खर्च को निकाल देते हैं, उसे हम कहते हैं वेचनी पात्र नफ़ा, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। ये है हमारा क्वेश्चन जो हम करने जा रहे हैं, क्लास ट्वेल्थ का अकाउंट चैप्टर फर्स्ट का Question थ्री का पार्ट टू। ओके, तो इस क्वेश्चन में हमें प्रश्न में दिया गया है छियानवे हज़ार आठ सौ छिहत्तर, ये देखो छियानवे हज़ार आठ सौ छिहत्तर यहाँ पे चोखा नफ़ा दिया गया है, परंतु अमृता को आठ परसेंट कमीशन, ये देखो ये दिया गया है, अमृता को आठ परसेंट कमीशन भी देना बाकी है। अमृता को कमीशन देने के बाद नफ़ा घट जाएगा, है ना, क्योंकि हम उसको आठ परसेंट जब कमीशन देंगे तो जो हमारा फ़ायदा है वो कम हो जाएगा, इसलिए कमीशन निकालकर नफ़ा में से घटाया जाएगा और बाकी रकम को भागीदारों के बीच में जो भी बचेगा कमीशन देने के बाद उसको भागीदारों के बीच में हमें डिस्ट्रीब्यूट कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत ही इजी है। अमृता और दिव्या एक भागीदारी पेढ़ी के भागीदार हैं, दो भागीदार हैं यहाँ पर। उनकी मूड़ी का प्रमाण तीन जैम दो है। अमृता को उसका कमीशन देने के बाद चोखा नफ़ा पर आठ परसेंट कमीशन देना है, ठीक है। अगर वर्ष के अंत में पेढ़ी का नफ़ा छियानवे हज़ार आठ सौ छिहत्तर हो तो अमृता को कुल कितनी रकम मिलेगी? हमें यहाँ फाइंड करना है कि अमृता को कितनी रकम मिलेगी। दिव्या के बारे में यहाँ पे नहीं पूछा गया है, तो हम खाली अमृता के बारे में ही बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकालते हैं अमृता का कमीशन। अब यहाँ पे जो हमने अभी सीखा कि क्या कहा गया क्वेश्चन में? कमीशन देने के बाद चोखा नफ़ा, तो कैसे निकालेंगे? नफ़ा गुणा कमीशन का टका अपॉन सौ प्लस कमीशन का टका। ओके, तो नफ़ा कितना है यहाँ पे? नफ़ा है हमारा छियानवे हज़ार आठ सौ छिहत्तर गुणा कमीशन का टका हमें दिया गया है आठ परसेंट, तो उसको हम आठ लिख देंगे, अपॉन यानी कि छेद में सौ प्लस कमीशन का टका, कमीशन का टका है आठ और सौ उसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ आठ, यानी कि सौ प्लस आठ हो गया एक सौ आठ। अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे, छियानवे हज़ार आठ सौ आठ सौ छिहत्तर गुणा आठ बटे एक सौ आठ, इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आएगा सात हज़ार एक सौ छिहत्तर, यानी कि ये आ गया हमारा अमृता का कमीशन। ओके, अब कमीशन आ चुका है। अब कमीशन के बाद नफ़ा, यानी कि जो कमीशन को हम माइनस करेंगे तो उसके बाद हमारा नफ़ा कितना होगा, तो उसको लिए हम क्या करेंगे, कुल नफ़ा माइनस कमीशन, जितना भी हमारा कुल नफ़ा है यानी कि छियानवे हज़ार आठ सौ छिहत्तर, उसमें से हम माइनस कर देंगे कमीशन को, तो छियानवे हज़ार आठ सौ छिहत्तर minus seven one seven six, ये हमारा कमीशन आया था यहाँ पे, तो हम माइनस किया तो हमारा आंसर आया eight nine seven double zero. यहाँ पे हमने कमीशन को माइनस कर दिया है चौखे नफ़े में से, ठीक है। तो कमीशन के बाद नफ़ा बराबर हिस्सों में बांटा जाता है, तो यहाँ पे हमारे कितने मेंबर्स हैं, दो, कौन-कौन हैं, अमृता और दिव्या। अब हमें यहाँ पे बताया नहीं गया कि भाई जो फ़ायदा है, जो नफ़ा है, उसको कैसे कितने हिस्सों में हमें बांटना है। तो दो पार्टनर्स हैं, इसलिए हम इसे कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे मैं करके बताती हूँ, एक अनुपात एक, यानी कि दोनों को बराबर हिस्सों में हम बांट देंगे, ठीक है। तो इसलिए हमने eight nine seven double zero कर दिया भाग दो, क्योंकि दो मेंबर्स हैं तो भाग करेंगे दो से, तो दो से भाग किया तो हमारा आंसर आया four four eight five zero. इतना दोनों को नफ़ा मिलेगा, किस किस को, अमृता और दिव्या को, यानी कि अमृता और दिव्या को मिलेगा चवालीस हज़ार आठ सौ पचास नफ़ा। लेकिन हमें निकालना है अमृता को कितनी रकम मिली, अमृता को तो कमीशन भी दिया गया है ना, तो अमृता को क्या मिलेगा, नफ़ा प्लस कमीशन। तो नफ़ा कितना है चवालीस हज़ार आठ सौ पचास और उसमें कमीशन को हम ऐड कर देंगे तो वो हो गया हमारा सेवन वन सेवन सिक्स। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आएगा बावन हज़ार छब्बीस, यानी कि अमृता को कुल रकम मिली बावन हज़ार छब्बीस। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आए तो वीडियो को आप एक दो बारी ज़रूर देखें ताकि आपको क्वेश्चन जो है बिल्कुल क्लियर हो जाए।
अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। सबसे पहले हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। विस्मय, अभिजीत और कुणाल तीन जैम दो जैम चार के प्रमाण में नफ़ा नुकसान के भागीदार हैं। ओके, यहाँ तीन पार्टनर्स हैं। मैनेजर का उसको कमीशन देने के बाद मैनेजर को भी यहाँ पे कमीशन देना है, उसके बाद जो बचे हुए नफ़े का दस परसेंट है वो कमीशन देना है। अभिजीत के भाग में तीस हज़ार नफ़ा आएगा। ओके, यहाँ पे विस्मय और कुणाल के बारे में नहीं बताया है, सिर्फ अभिजीत का नफ़ा बताया गया है। मैनेजर को कितना कमीशन मिलेगा? ओके, अभिजीत को तीस हज़ार रुपये नफ़ा देना है और मैनेजर को यहाँ पे कितना कमीशन मिलेगा ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। ठीक है, तो पिछले सम में हमने कमीशन फाइंड किया था, लेकिन वहाँ भागीदार को कमीशन मिला था। ओके, जो क्वेश्चन टू था उसमें भागीदार को कमीशन मिला था, लेकिन यहाँ मैनेजर को कमीशन देना है। किसको देना है? मैनेजर को। सेम क्वेश्चन है, कुछ भी अलग नहीं है, कैलकुलेशन भी सेम तरीके से होगा। यहाँ अभिजीत के भाग में तीस हज़ार नफ़ा आता है। देखो अब अभिजीत का नंबर कितना है, विस्मय, अभिजीत और कुणाल, तो जो अभिजीत का नंबर है वो यहाँ पे टू आएगा। ओके, तो तीस हज़ार नफ़ा आता है। यहाँ एक भागीदार का नफ़ा दिया गया है, तो सबसे पहले पेढ़ी का नफ़ा फाइंड करेंगे, फिर मैनेजर का कमीशन फाइंड करेंगे। सबसे पहले नफ़ा नुकसान का प्रमाण दिया गया है, अतः इस प्रमाण में नफ़ा नुकसान बांटा जाएगा। अभिजीत के भाग का नफ़ा दिया गया है, अभिजीत से हम स्टार्टिंग करेंगे। ठीक है, हम जानते हैं कि भागीदारों के बीच हमेशा वैचनी पत्र वैचनी पात्र नफ़ा बांटा जाता है, तो हम सूत्र लिखेंगे अभिजीत के भाग का नफ़ा वैचनी पात्र नफ़ो। देखो सबसे पहले हम सूत्र लिखेंगे अभिजीत के भाग का नफ़ा बराबर वैचनी पात्र नफ़ा गुणा दो बटे नौ। अब ये दो बटे नौ देखो कहाँ से आया, इस पर हमें ध्यान देना है कि ये दो बटे नौ हमारा कहाँ से आया। देखो विस्मय, अभिजीत और कुणाल, तो अभिजीत तो यहाँ पे तीन जैम दो जैम चार है, तो अभिजीत के लिए आएगा टू, और इन सब का टोटल तीन और दो पाँच और चार नौ, तो जो कुल होगा वो हमेशा छेद में आएगा। और यहाँ पे बात हो रही है अभिजीत की, तो इसलिए ऊपर यहाँ पे दो आएगा। ठीक है, तो वैचनी पात्र नफ़ा गुणा दो बटे नौ, तो अभिजीत के भाग का नफ़ा कितना है तीस हज़ार। वैचनी पात्र नफ़ा हमें यहाँ पे फाइंड करना है गुणा दो बटे नौ। अब कैलकुलेशन तो शायद आपको आती होगी, ये दो बटे नौ है, इसको हम इस तरफ लेके जाएंगे तो ये नौ बटे दो हो जाएगा। कैलकुलेशन कैलकुलेटर से हम कैल, कैलकुलेशन करेंगे तो आंसर आएगा एक लाख पैंतीस हज़ार, यानी कि ये आ गया हमारा वैचनी पात्र नफ़ा। ओके, एक लाख पैंतीस हज़ार। अब मैनेजर का कमीशन, मैनेजर का कमीशन भी अभी हमें देना है, जो नफ़ा का दस परसेंट होगा। ठीक है, तो मैनेजर का कमीशन नफ़ा का दस परसेंट है, तो हमारा वैचनी पात्र नफ़ा कितना आया है एक लाख पैंतीस हज़ार। तो अभिजीत का नफ़ा हो गया, जो हमें तीस हज़ार दिया गया था उसकी मदद से हमने वैचनी पात्र नफ़ा यहाँ पे निकाल लिया। उसके बाद वैचनी पात्र नफ़ा दिया गया है, अतः डायरेक्ट हम दस परसेंट करना है। जो वैचनी पात्र नफ़ा है इसका हम दस परसेंट कर देंगे, जो कि हमें मैनेजर को कमीशन देना है। तो एक लाख पैंतीस हज़ार गुणा दस बटे सौ, क्योंकि यहाँ पे दस परसेंट देना है ना हमें, तो इसको हम यदि कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आएगा तेरह हज़ार पाँच सौ। तो हमें जो मैनेजर को कमीशन देना है वो हमें देना है तेरह हज़ार पाँच सौ। ओके, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।